Open Mind Guruji के यूट्यूब चैनल में आपका फिर एक बार स्वागत है। तो आज के क्लास में ITI 1st Year सभी ट्रेड के लिए जो कॉमन सब्जेक्ट है Employability Skill, उसका हमारा एमसीक्यू का सीरीज चल रहा है, जो कि निम्मी ने 575 एमसीक्यू दिए नए Employability Skill के लिए। तो उसका हमारा आज का ये 12वां क्लास है। अगर आपको ये पूरे के पूरे एमसीक्यू हिंदी, इंग्लिश, मराठी तीनों भी मल्टीपल लैंग्वेज में अगर फ्री में डाउनलोड करना है चैप्टर वाइज, तो उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। और साथ ही साथ अगर आपको इसका फ्री में मॉक टेस्ट देना है तो उसका भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और अगर आप चैनल पे नए हो तो आपको क्या करना है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना है, ताकि जब भी इस तरह का हम नया वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। तो आज का ये हमारा 12वां क्लास है, जिस 12वें क्लास में हम Employability Skill को कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आज का हमारा जो चैप्टर रहेगा वो पांचवा, पांचवा यूनिट यानी कि पांचवा चैप्टर रहेगा, जो कि Basic English Skills यानी कि बुनियादी अंग्रेजी कौशल्य, यह चैप्टर का या तो हमारी यूनिट का नाम है, जिसमें लगभग 100 क्वेश्चन है। तो 100 क्वेश्चन भी हम कवर कर देंगे। तो अभी इसके पहले ये 12वां क्लास होती है, इसके पहले जो ग्रीन कलर करके यानी कि 1 2 3 4 और ये छठा, ये पूरे के पूरे चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। और जो येलो कलर में यानी कि पीले कलर में वो हमारा कंटिन्यू चल रहा है, इसलिए यहाँ पे एरो दिखा कि ये जो इसके पहले चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं उसके अगर आपको क्लास कंटिन्यू देखना या तो उसके क्लास देखना तो Playlist में जाके भी देख सकते हो, या तो उस Playlist का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ठीक है, तो हम अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो आज का जो हमारा चैप्टर है या तो यूनिट है वो है बेसिक इंग्लिश का स्किल है, यानी कि इसमें हम इंग्लिश ग्रामर के कुछ क्वेश्चन होने वाले, तो उसके, उसमें एक हम नोट आपको दे देते, यानी कि एक, अ, सूचना दे देते आपको कि जब आपकी एग्जाम होंगी ना, तब ये जो इंग्लिश ग्रामर के क्वेश्चन है आपको जेएससी की वैसे इंग्लिश में ही मिलेंगे। तो हमने यहाँ पे लिख के भी दे दिया आपको कि इंग्लिश ग्रामर के क्वेश्चन सीबीटी में इंग्लिश में ही रहेंगे। और इनकेस अगर गलती से इंग्लिश में इंग्लिश ग्रामर का क्वेश्चन अगर गलती से ट्रांसलेट होके हिंदी या मराठी इस लैंग्वेज में आ जाता है तो आप पढ़ के ना आपको समझ में नहीं आएगा। क्यों? तो इंग्लिश का ग्रामर अलग होता है और बाकी जितने भी लैंग्वेज है सबका ग्रामर क्या होता है, अलग अलग होता है। तो इसका ट्रांसलेशन ग्रामर का करना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। तो इसके कारण जो भी क्वेश्चन रहेंगे तभी भी हमने ना कुछ क्वेश्चन समझने के लिए सिर्फ हमने ट्रांसलेट कर दिए, बट हो सकता है एग्जाम के वक्त तो आपको इंग्लिश में, सॉरी हिंदी में ना दिखे या तो मराठी में ना दिखे, आपको जैसी वैसी इंग्लिश में दिख सकते। तो जो हमने ग्रामर का क्वेश्चन है होते वहां तक उसको हमने इंग्लिश में ही रखने की कोशिश की। ठीक है, तो हम पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। ये इंस्ट्रक्शन है, ये हर बार इतना बड़ा नहीं देंगे, ये पहला आज का पहला क्लास है ना इंग्लिश का, इसके लिए इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारा पहला क्वेश्चन है। तो और एक बात आपको बता देते हैं कि, अ, हम इंग्लिश के टीचर नहीं है, हम इंग्लिश के टीचर नहीं है, हम, अ, इलेक्ट्रिकल के हैं, बट तभी भी हमें इतना इंग्लिश पता है कि हम आपको समझा सकते हैं Employability Skill के लिए, बाकी का तो कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन है, पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, ये हमारा आज का पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन है इंग्लिश इज ए ब्लैंक है, उसके बाद लैंग्वेज है। इंग्लिश ब्लैंक है, कैसी भाषा है, यानी कि अंग्रेजी एक ब्लैंक है भाषा है, कैसी भाषा ऑप्शन के हिसाब से डिसाइड करना होता है। इसमें ये भी ऑप्शन हो सकता था कि इजी है, हार्ड है, तो ये भी हम आंसर दे सकते हैं, उसके ब्लैंक में फिट्स कर सकते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि हमारे पास ऑप्शन क्या है। तो देखिए इंग्लिश इज ए डे यानी कि दिन वाली भाषा नहीं है, रात वाली भी भाषा नहीं है और शाम वाली भी भाषा नहीं है। ऐसे कभी होता है क्या कि इंग्लिश हम दिन में बात करेंगे या तो रात में करेंगे या तो शाम को बात करेंगे, ऐसे नहीं होता। ये इंग्लिश का एक कॉमन यानी कि एक साधारण भाषा है। इंग्लिश क्या है, कॉमन और साधारण भाषा है जो कि बेसिक सी है। और आपको दुनिया में कहीं पे भी जाना हो तो आपको कोई भाषा आए ना आए, आपको इंग्लिश जरूर आने को ना, भले वो परफेक्ट नहीं आने को ना, बट थोड़ी ना थोड़ी आपको समझने को ना, ठीक है। तो इसका ए आंसर क्या रहेगा, सही रहेगा कि इंग्लिश क्या है हमारी कॉमन लैंग्वेज है, यानी कि अंग्रेजी क्या हमारी साधारण भाषा है, ठीक है। तो इसका ए आंसर क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। उसके बाद है यूजिंग इंटरनेट यानी कि इंटरनेट का यूज करना is easy if we learn, blank है उसके बाद, तो यदि हम ब्लैंक है यहाँ पे सीख लेते हैं तो इंटरनेट का उपयोग करना आसान हो जाता है। तो आपको पता होगा आप किसी भी स्टेट के हो, आप किसी भी स्टेट के हो, एक लैंग्वेज तो आपकी इंग्लिश होती है, ठीक है। तो और दूसरी जो आपकी प्रादेशिक यानी जो आपके स्टेट की भाषा है, हिंदी हो सकती है, गुजराती हो सकती है, ते, तेलुगु हो सकती है, तमिल हो सकती है, मराठी हो सकती है, कोई भी हो सकती है, वो आपके स्टेट की भाषा है। तो आप देखेंगे ना, जब हम इंटरनेट पे काम करते हैं तो आप कुछ सर्च करते हैं, जैसे आपने कभी सर्च किया होगा कि Employability Skill की आपको PDF चाहिए, तो आपको है ना सर्च करते वक्त आपकी भाषा में डालेंगे ना, आपको रिजल्ट नहीं दिखाएगा प्रॉपर तरीके से। लेकिन अगर आप इंग्लिश में डालते हो ना तो आपको सर्च करना क्या होता है, आसान होता है, क्यों तो मैक्सिमम मैक्सिमम जो कंटेंट है, डाटा है, वो काय में अवेलेबल है, इंग्लिश में अवेलेबल है। तो उसके कारण अगर आपको इंग्लिश आती है तो आपको इंटरनेट यूज करना क्या हो जाएगा, एकदम आसान हो जाएगा। तो वही क्वेश्चन का कहना है, यदि हम इंग्लिश देखो स्पोर्ट्स सीख लेंगे तो इंटरनेट यूज करना आसान नहीं होता है, मैथ सीख लेंगे या तो साइंस सीख लेंगे तो इंटरनेट यूज करना आसान नहीं होता है, लेकिन अगर हम इंग्लिश सीख लेते हैं यानी कि अंग्रेजी अगर सीख लेते हैं तो सीख लेने से क्या होगा, इंटरनेट का उपयोग करना क्या हो जाएगा हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो इसलिए इस, इसका बी आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। उसके बाद we can learn English by, अभी हम ब्लैंक है यहाँ पे द्वारा अंग्रेजी सीख सकते हैं। अभी चार ऑप्शन में से हमें देखना है कि हम किससे अंग्रेजी सीख सकते हैं। पहली बात कि कुकिंग करके, खाना पका के हम अंग्रेजी सीख सकते हैं क्या, बिल्कुल नहीं। खेल के अंग्रेजी सीख सकते हैं, बिल्कुल नहीं, ठीक है। ये नन वाला तो ऑप्शन छोड़ दो, नन से तो अंग्रेजी सीखने का सवाल ही नहीं उठता। रीडिंग ए न्यूज़पेपर, बिल्कुल अखबार पढ़ के यानी कि न्यूज़पेपर पढ़ के हम क्या कर सकते हैं, अंग्रेजी सीख सकते हैं, सीख सकते हैं यानी धीरे धीरे, एक दिन में तो कोई सीखेगा नहीं, नहीं तो बोलेंगे आज न्यूज़पेपर पढ़ लिया तो कल अंग्रेजी बोलना स्टार्ट कर देंगे, ऐसे नहीं होता है। वो धीरे धीरे क्या होगा, आपको आदत पड़ जाएंगी। तो ये चार में से हमें सिलेक्ट करना है कि चार में से रीडिंग न्यूज़पेपर यानी कि जो अखबार है वो अखबार पढ़ के आप क्या कर सकते हैं, इंग्लिश सीख सकते हो, तो द्वारा अंग्रेजी हम सीख सकते हैं। तो इसलिए इसका सी ऑप्शन क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। उसके बाद Tom try to read the name board, ठीक है, टॉम क्या कर रहा है, रीड कर रहा है, मतलब ट्राई कर रहा है, पढ़ने की कोशिश कर रहा है नेम बोर्ड, ठीक है। नेम बोर्ड होते हैं, अभी घर का भी नेम बोर्ड हो सकता है, कॉलेज का हो सकता है, किसी गांव का हो सकता है, रास्ते का हो सकता है, कहीं पे लगा पोस्टर भी हो सकता है, किसी दुकान का हो सकता है नेम बोर्ड। अभी आगे में देखते हैं name board advertisement and posters, बिल्कुल अभी ये आ, क्या कर रहा है टॉम, क्या कर रहा है, जो भी एडवर्टाइजमेंट के पोस्टर वगैरह लगे होते हैं वो पोस्टर को क्या कर रहा हो, पढ़ते जा रहा है, ठीक है। नेम बोर्ड को क्या कर रहा है, ट्राई कर रहा है पढ़ने की, ठीक है। दैट आर इन इंग्लिश, वो भी काय में पूरे पोस्टर, वो पोस्टर रहे आपके एडवर्टाइज रहे, वो पूरे के पूरे क्या इंग्लिश में। अभी जैसे इंग्लिश का न्यूज़पेपर पढ़ के हम क्या कर सकते हैं, इंग्लिश सीख सकते हैं, उसी तरह से हम अगर पढ़ने की कोशिश करेंगे तो हमारी हम क्या होगा, पढ़ते पढ़ते प्रैक्टिस होते जाएंगी, तो उसके कारण हमारी अंग्रेजी क्या होगी, सुधर जाएंगी। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है दिस हेल्प हिम, यानी कि उसको उससे क्या मदद मिलेगी, ये ब्लैंक में पुट करना है। ये मराठी में, सॉरी हिंदी में भी पढ़ लेते हैं। टॉम उन नाम बोर्ड, विज्ञापनों और पोस्टर को पढ़ने की कोशिश करता है जो कि अंग्रेजी में, बिल्कुल। तो इन इससे उसे में क्या होगा, मदद मिलेगी, खेलने में मदद नहीं मिलेगी, फ्रेंड को मदद नहीं मिलेगी, देखने में मदद नहीं मिलेगी, लेकिन इंप्रूव हिज इंग्लिश यानी कि उसकी अंग्रेजी सुधारने में क्या होगा, उसको मदद मिलेगी। तो इसलिए इसका डी आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। उसके बाद when people from different state country meet officially, अभी क्या क्वेश्चन में बोला गया है, जब पीपल यानी कि लोग अलग अलग स्टेट यानी कि अलग अलग राज्य से मिल रहे हैं, ठीक है। अभी हिंदी आती है तो ठीक है, बट किसी राज्य में हिंदी भी नहीं समझती, बहुत से ऐसे राज्य है हमारे हिंदुस्तान में, इंडिया में, कि वहाँ पे ना अंग्रेजी सॉरी हिंदी किसी को नहीं समझती, ऐसी भी स्टेट है कोई कोई, वहाँ पे सिर्फ एक कॉमन लैंग्वेज होती है इंग्लिश, जो ऑल इंडिया सब जगह लगभग समझ जाती है। लगभग क्या होती है, ऑफिशियल की बात कर रहे हैं, ऑफिशियली क्या होती है, समझ जाती है। तो ब्लैंक है यहाँ पे, is the commonly use language to communicate to each other. तो यहाँ पे पूछा है कि कौन सी कॉमन लैंग्वेज है जो हर ऑफिशियल में हर स्टेट का कोई भी अगर मीटिंग होती है तो वो लैंग्वेज सभी को समझ में आती है। तो यहाँ पे देखेंगे जब विभिन्न राज्यों देशों के लोग, देखो बाहर देश बाहर के देश के भी लोगों की बात की जाए, ठीक है, आधिकारिक तौर पर मिलते हैं तो एक दूसरे के साथ संवाद करने के लिए ब्लैंक आमतौर पर इस्तेमाल की जाती है। तो हमने तो इंडिया का एग्जाम्पल दिया, इंडिया के बाहर के भी अगर बात है तो उनको हिंदी ना थोड़ी ना समझने वाली है, उनको क्या करना पड़ेगा, इंग्लिश में ही मीटिंग करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वही पूछा था कि आमतौर पर कौन सी भाषा इस्तेमाल करते हैं, ना ही लैटिन करते हैं, न्यूज़पेपर भी नहीं करते, एक्शन का तो सवाल नहीं, भाषा नहीं है, एक तो लैटिन हो सकता था या तो अंग्रेजी या तो इंग्लिश हो सकता था, तो इसका बी वाला ऑप्शन क्या इंग्लिश बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, उसके बाद word that are use to name people, place, animal and things are called. अभी देखो उस वर्ड को क्या कहा जाता है, मतलब वर्ड है उसको क्या कहा जाता है, उसका नाम क्या है कि जो पीपल, प्लेस, एनिमल इन सब के बारे में बताते थे। सिंपल सी बात है, जैसे हम है तो हमारा नाम समझो रोशन है, तो ये क्या हो गया, हमारा नेमिंग वर्ड हो गया। ये हमारे हाथ में पेन है तो इसका नाम पेन है, तो पेन है मतलब ये भी क्या हो गया, नेमिंग वर्ड हो गया। तो जैसे कहीं का लोकेशन हो सकता है, ठीक है, मतलब हम इंडिया में, ये भी एक लोकेशन, आपके गाँव का नाम, तो ये सबको क्या कहा जाता है ये पूछा है। देखो वे शब्द जो लोगों, स्थानों, जानवरों और चीजों के नाम के लिए उपयोग किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? सिंपल सा है, उसको क्या कहेंगे? नेमिंग वर्ड या तो नामकरण शब्द कहा जाएगा। तो इसलिए इसका देखो ना ही वो पर्सन है, ना ही टेबल है और ना ही उसको की कहेंगे, क्या कहेंगे? नेमिंग वर्ड यानी कि नामकरण शब्द कहेंगे। तो इसलिए इसका सी ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही है। उसके बाद naming word are also known as, ठीक है, नेमिंग वर्ड यानी कि जो नामकरण शब्द होते हैं उसे दूसरे दूसरा एक जो ग्रामेटिकल वर्ड होता है ना उसको क्या कहा जाता है ग्रामेटिकल वर्ड में, तो उसको हम नाउन कहते हैं। क्या कहते हैं? नाउन या तो संज्ञा कहेंगे, तो उसको नाम नामकरण शब्द भी कहा जाता है। किसको? नाउन को। तो ध्यान में रखना, नाउन यानी कि वही नाम, जैसे हमारा है पेन का है, जैसे बोला ना एग्जाम्पल, आपका भी नाम होगा, वही नेमिंग वर्ड है आपका, तो उसको नाउन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नाउन। अभी देखो धीरे धीरे ना ग्रामर आपको लगभग तीस पैंतीस क्वेश्चन नंबर तक है ना ग्रामर देखेंगे, उसके बाद थोड़े से ग्रामर थोड़ा सा ढीला होते जाता है, मतलब आसान आसान से क्वेश्चन है। तो इसका ए आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा। उसके बाद बैट्स, ठीक है, बैट्स यानी कि क्या होता है? चमगादड़ कहते हैं उसको। फ्लाई ड्यूरिंग द नाइट, वो क्या करते हैं? चमगादड़ रात के समय उड़ते, रात के समय क्या होते हैं? उड़ते। तो in this sentence the word bat is, अभी वो सेंटेंस में ये जो सेंटेंस है ना यहां से लेकर यहां तक, यानी कि चमगादड़ रात के समय उड़ते हैं, इस वाक्य में चमगादड़ शब्द ब्लैंक है, क्या है? चमगादड़ शब्द क्या है? देखिए यहाँ पे बैट चमगादड़ यानी कि किसी का नाम है, किसी का क्या है, किसी एनिमल का है या तो जो भी जानवर होता है उसका क्या है, नाम है, हो गया बैट। फ्लाई यानी कि वो क्या कर रहा है, उड़ रहा है, यानी कि वो एक्शन है, वो क्या है, एक्शन है। उसके बाद नाइट, नाइट यानी कि एक समय की बात की गई, प्रति मतलब पर्टिकुलर जैसे टेंस होता है ना, काल होता है, वो काल की बात की गई नाइट में। तो यहाँ पे पूछा है कि बैट जो वर्ड है, बैट वर्ड क्या है, बैट क्या है, किसी का नाम है, यानी कि उसको क्या कहेंगे हम, नेमिंग वर्ड कहेंगे। क्या कहेंगे, नेमिंग वर्ड। तो देखिए बोरिंग वर्ड भी नहीं है, एक्शन वर्ड भी नहीं है, कूल वर्ड भी नहीं है, मतलब एक अच्छा नाम है, क्रिया शब्द है, उबाऊ शब्द है, ऐसे नहीं कहेंगे, उसको कहेंगे हम नेमिंग वर्ड, या तो उसका क्या है, एक नामकरण शब्द है। क्या है, नामकरण, जिसे हम पहचानते कि ये क्या है, बैट है करके। तो इसका एट का आंसर क्या रहेगा हमारा, डी रहेगा। उसके बाद Ram was asked to measure his cupboard, ठीक है, अभी राम को अपनी अलमारी मापने के लिए कहा गया है, राम को बोला गया है कि अपनी अलमारी क्या करो, मापो, यानी कि गिनो। अलमारी अभी बताने की जरूरत नहीं, अलमारी को अभी गिनने को लगाया कि अलमारी का कितना हाइट है या तो कितनी बड़ी है, ये पूछा उसको, ठीक है। It was four feet tall, अभी वो अलमारी यह कितना था, चार फीट लंबा था, चार फीट क्या था, लंबा था। तो हियर फीट मीन्स, हियर यहाँ पे फीट का अर्थ क्या होता है, फीट का अर्थ क्या होता है ये पूछा है। तो फीट मतलब क्या हो गया, ये मेजरमेंट हो गया ना, ये डिस्टेंस हो गया, सिंपल सी बात है। जैसे हम बोलेंगे कि हमारी हाइट पांच फीट है या तो छह फीट है, ऐसे बोलेंगे तो फीट मतलब क्या होगा, देखो एक तो स्वाद या तो टेस्ट नहीं होगा, या तो हैंड नहीं होगा, या तो लेग नहीं होगा, क्या होगा, ये मेजरमेंट, यानी कि ये क्या है, एक माप है, ये क्या है, एक माप है। तो इसलिए इसका डी आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। उसके बाद John was travelling by the bus to his village. अब ये जो जॉन है, ठीक है, अभी जॉन अब इब्राहिम भी हो सकते हैं, ठीक है, बट यहाँ पे जॉन है वो ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवलिंग बाय द बस, वो बस से ट्रैवल कर रहे हैं अपने विलेज से, ठीक है। He note the name of place that could be seen in the journey. वो भी गांव जाने के लिए अभी निकले, समझो रास्ते में, तो रास्ते में जाते जाते क्या करते जा रहे हो, जितने भी बीच बीच में गांव आते हैं ना, वो गांव मतलब जो विलेज है उनके जो प्लेसेस है उनके है ना नाम वो लिखते जा रहे, नाम क्या करते जा रहे हैं गांव के, किसके नोट करते जा रहे हो, जो भी बीच बीच में प्लेस आते जा रहे हैं उसके नाम नोट करते जा रहे हैं। बहुत बार आपने भी कभी कभार किया होगा शायद, ठीक है। What are the what are these word called, ठीक है, उसे क्या कहा जाएगा, मतलब उस शब्दों को क्या कहा जाएगा, वो क्या कर रहा, नोट कर रहा वर्ड को, किसको, वर्ड को, यानी कि वर्ड नोट कर रहा वो क्या है, वो जो प्लेसेस है ना उनका नाम है। तो पहले बोला प्लेस के नाम हो, किसी इंसान का नाम हो, किसी वस्तु का नाम हो, ठीक है, किसी जानवर का नाम हो, प्राणी का नाम हो, तो उसे क्या कहा जाता है, नेमिंग वर्ड कहा जाता है। क्या कहा जाता है, नेमिंग वर्ड। तो अभी यहाँ पे वही पूछा था, हिंदी में भी पढ़ लेते हैं। जॉन बस से अपने गांव जा रहा था तो उस उसने उन स्थानों के नाम नोट किए जिन्हें वह अपनी यात्रा के दौरान देख सकता है। मतलब जाते जाते रास्ते में जितने गांव है उनके नाम उसने नोट करते नोट करते गया। इन शब्दों को क्या कहा जाएगा, उसको क्या कहा जाएगा, नेमिंग वर्ड, या तो नामकरण शब्द। देखो ना ही हिज कहेंगे, ना ही दैट कहेंगे, ना ही सी कहेंगे, उसको क्या कहेंगे, नेमिंग वर्ड, या तो शब्दों के नामकरण है तो नामकरण वाला शब्द। तो इसका ए आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट है cat is an example of, ठीक है, अभी कैट, अभी कैट नहीं है, सॉरी यहाँ पे क्या है, कैट्स है, ठीक है। तो देखो एक अगर एक है तो उसको कैट कहते हैं हम, यानी कि बिल्ली, ठीक है। और कैट्स अगर अगर इसको यस लगा देंगे तो यस लगा देंगे तो क्या हो जाएंगी, बहुत सारी बिल्ली, मतलब एक नहीं है, एक से क्या रहेंगी, ज्यादा रहेंगी, एक से क्या रहेंगी ज्यादा, तब हम क्या करते हैं उसको यस लगा देते हैं, यानी कि उसको कैट्स कहेंगे। तो एक है तो बिल्ली और बहुत सारी है तो क्या होगी, बिल्लियां होगी, तो उसको क्या कहा जाता है, बहुवचन कहा जाता है। क्या कहा जाता है, बहुवचन। अभी ये शब्द और या अपोजिट छोड़ दो, एक तो एक वचन या तो बहुवचन। अगर एक कैट होती तो उसको एक वचन कहेंगे या तो सिंगुलर, और एक से अगर ज्यादा है कोई भी चीज हो, अभी ये पेन है और बहुत सारी अगर पेन्स होती तो हम नंबर ऑफ पेन, मतलब उसको क्या करेंगे, प्लूरल कहते हैं। क्या कहते हैं, प्लूरल, या तो बहुवचन कहते हैं। क्या कहते हैं, बहुवचन, बहु यानी कि एक से ज्यादा, तो इसलिए इसका बी आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। उसके बाद अभी ये सब है ना ज्यादातर आएंगे, अभी देखना इस टाइप का ग्रामर अभी चेंज होते जाता है क्वेश्चन का टाइप। सिंगुलर नेमिंग वर्ड, ठीक है, सिंगुलर यानी कि अकेला, सिंगुलर यानी कि अकेला, ठीक है। जैसे इसके पहले हमने आपको यहाँ पे बता, बताया था अकुला, अकेला मतलब एक वचन कहते हैं उसको, क्या कहते हैं, एक वचन। तो यहाँ पे देखो singular naming word are use when, singular कब हम यूज करते हैं, जब यहाँ पे ब्लैंक है, पर्सन प्लेस और थिंग इज प्रेजेंट, यानी कि जब ब्लैंक में क्या आएगा, जब एक पर्सन या तो एक जगह या तो कोई एक चीज है, एक है, तो हम उसको क्या कहेंगे, सिंगुलर कहेंगे, ठीक है, सिंगुलर कहेंगे। तो अभी ब्लैंक में क्या जाएगा, एक जाएगा। तो हिंदी में भी पढ़ लेते हैं हम यहाँ पे। एक वचन नामकरण शब्दों का प्रयोग तब किया जाता है जब यहाँ पे ब्लैंक है, व्यक्ति, स्थान या वस्तु मौजूद होती है। कितनी, अगर दो है तो क्या कहेंगे, वो पर्सन नहीं कहेंगे, पर्सन्स कहेंगे। क्या कहेंगे, पर्सन्स कहेंगे। क्यों, तो एक से ज्यादा है ना, बट यहाँ पे क्या बोला गया है कि एक ही है, एक ही है मतलब प्लेस है, थिंग है, जो भी है प्रेजेंट है, बट एक है यहाँ पे, कोई यस नहीं लगा। यस लगा होता तो हम क्या करते थे, मेनी लगाते थे, बट यहाँ पे जब वन होता है तब हम क्या करते हैं, उसको यूज करते हैं, वन होते हैं तब एक तो पर्सन, एक तो प्लेस या तो थिंग कहते हैं, बट जब एक से ज्यादा रहेगा तो उसको क्या लगाते हैं हम, यस लगाते हैं। तो इसलिए इस ब्लैंक में क्या आएगा, एक आएगा, यानी कि वन आएगा, ठीक है। तो इसका सी आंसर क्या है, बिल्कुल सही है। उसके बाद Plural form of child, ठीक है। अभी चाइल्ड मतलब सिर्फ अकेला बच्चा, चाइल्ड मतलब क्या, अकेला बच्चा। बट यहाँ पे पूछा है बहुवचन पूछा है, बच्चे का बहुवचन। तो बच्चे का बहुवचन क्या होता है, अभी देखो यहाँ पे इसको हिंदी में इसलिए नहीं किया है, ये किड भी बच्चे होते हैं और ये चिल्ड्रन भी क्या होते हैं, बच्चे होते हैं। बट यहाँ पे जो चाइल्ड है, चाइल्ड यानी कि क्या है, अकेला है। बट यहाँ पे क्या करना है, बहुवचन बताना है। तो चाइल्ड का क्या हो जाएगा, सिर्फ यस लगाने से हो जाएगा चाइल्ड, ऐसे नहीं। चाइल्ड का क्या होता है, चिल्ड्रन होता है। चाइल्ड का क्या होता है, चिल्ड्रन, यानी कि बहुत सारे बच्चे, मतलब एक से ज्यादा बच्चे, तो उसको क्या कहेंगे हम, चिल्ड्रन कहेंगे। अगर अकेला है तो उसको क्या कहेंगे, चाइल्ड कहेंगे, ठीक है। तो इसका डी आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। उसके बाद a child was working in a computer lab which had many computer. अभी देखो इसको भी हिंदी में करेंगे ना तो पूरा क्वेश्चन इधर उधर चला जाएगा, तो उसका मीनिंग नहीं बनेगा, ठीक है, मतलब प्रॉपर ढूंढ नहीं पाएंगे हम। देखिए यहाँ पे एक चाइल्ड है, child was working in computer lab, बच्चा कंप्यूटर लैब में काम वॉज यानी कि कर रहा था, विच हैड मेनी कंप्यूटर, वहां पे बहुत सारे कंप्यूटर्स है, ध्यान दीजिए यहाँ पे कंप्यूटर्स है, मतलब यस लगा दिया, ऐसी जगह पे काम कर रहा था वहां पे बहुत सारे कंप्यूटर्स है। तो द वर्ड कंप्यूटर्स, यानी कि यहाँ पे जानबूझ के हमने यस लगा दिया कंप्यूटर के, तो यहाँ पे भी कंप्यूटर था और यहाँ पे कंप्यूटर्स था। तो word computers is in the blank है फॉर्म, अभी यस लिख दिया, इसका मतलब कि वो क्या है, बहुवचन है, एक से क्या है ज्यादा है, मतलब उसको क्या कहेंगे हम, प्लूरल कहेंगे। क्या कहेंगे, प्लूरल, यानी कि बहुवचन होता है। क्या होता है, बहुवचन, ना ही लेस है, ना ही मिनिमम है, ना ही मैक्सिमम है, सिंपल सा है। ग्रामर का क्वेश्चन है तो ग्रामर का ही आंसर रहेगा, तो इसका बी आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। उसके बाद Vinay visit the dentist because he was suffering from tooth itch, ठीक है। अभी इच का मतलब क्या होता है कि उसको दांत में खराबी थी, उसको प्रॉब्लम था, वो परेशान था, किससे, दांत से, अपने दांतों से परेशान था। तो वो कहाँ गया, डेंटिस्ट के पास गया। कहाँ पे गया, डेंटिस्ट के पास गया था, वाज बोला था, गया था, ठीक है। तो dentist treat our teeth problem, dentist ने उसके प्रॉब्लम के ऊपर क्या किया, ट्रीटमेंट किया। क्या किया, ट्रीटमेंट किया। In this sentence which is the plural word, अभी ये जो सेंटेंस है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो सेंटेंस है, यहाँ पे पूछा है कि प्लूरल यानी कि एक से ज्यादा जहां पे होगा वो ऐसा वर्ड कौन सा इसमें, ये पूछा था। तो अभी हम देखते अगर आते हैं तो देखो अभी ऑप्शन में पहले हम बता देते हैं, टीथ यानी कि दांते होता है और टूथ यानी कि क्या होता है, दांत होता है। यानी एक दांत की अगर बात करेंगे, एक दांत की, तो क्या होता है, उसको टूथ कहा जाता है, ठीक है। और ये टीथ मतलब क्या होता है, पूरे के पूरे टीथ होते हैं। टीथ मतलब क्या होते हैं, पूरे के पूरे। तो अभी इसमें देखेंगे तो दो, दोनों भी वर्ड यहाँ पे यूज किए गए। देखो देखो बता देते हैं हम यहाँ पे, देखिए विनय एक किसी का नाम है, ठीक है, विजिटेड द डेंटिस्ट, डेंटिस्ट के पास गया मतलब डॉक्टर के पास गया जो दांतों का इलाज करता है, ये भी नाम हो गया, ठीक है। Was suffering from the tooth, ठीक है, अभी एक टूथ ऑप्शन हो गया, ठीक है, एक टूथ ऑप्शन यानी कि टूथ मतलब क्या होता है, दांत होता है, एक दांत हो गया, एक हो गया। बट यहाँ पे क्या पूछा था, कि प्लूरल वर्ड पूछा यानी कि बहुवचन पूछा है। उसके बाद डेंटिस्ट ट्रीट अवर, डेंटिस्ट यानी कि ये भी नाम हो गया, ट्रीट कर रहा है यानी कि एक्शन है, वो एक्शन हो गया। अवर टीथ कहाँ पे, किस कहाँ पे ट्रीटमेंट किया उसने, अपने दांतों पे इलाज किया, मतलब मेरे दांतों पे, विनय के दांतों पे क्या किया, इलाज किया। तो इसलिए इसका ए आंसर क्या रहेगा, क्यों तो ये क्या है, प्लूरल है, टीथ यानी कि पूरे के पूरे दांत आ गए, और टूथ मतलब क्या होता है, एक होता है। तो इसका ए आंसर क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। उसके बाद प्रोनाउन या तो सर्वनाम, ठीक है, उसको अभी क्वेश्चन में जानबूझ के हमने हिंदी आपको समझने के लिए डाल दिया। प्रोनाउन यानी कि सर्वनाम, he she her can be use in the place of. अभी ही या तो शी, जैसे लड़का है तो ही बोलते हैं हम, और लड़की है तो शी बोलते हैं। तो यहाँ पे पूछा है कि उसको यूज किया जाता है, कब यूज किया जाता है, देखिए स्पेलिंग में, एडजेक्टिव में, वर्ब में या तो नेमिंग वर्ब में। अगर जे एक आधा सेंटेंस है, जैसे हमारा नाम रोशन है तो एक आधा सेंटेंस लिखेंगे, रोशन इज है कुछ लिखेंगे, और उसके बाद और फुल स्टॉप देंगे, और से अगर चालू करना है और रोशन के बारे में लिखना है तो और से रोशन नहीं लिखेंगे। अभी लड़का है तो ही लिखेंगे और लड़की है तो क्या लिखेंगे, शी लिखेंगे। तो ये कहाँ पे नेमिंग वर्ड की जगह पे हम यूज करते हैं किसको, ही या शी को, ठीक है। तो इसलिए इसका डी आंसर क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है उसके बाद दे इज, ठीक है, अभी ये जो दे वर्ड है ना, they is use when we want to refer, they कब यूज किया जाता है ये क्वेश्चन में पूछा है, तो ध्यान में रखना है कि एक अकेला समझो एक लड़का है तो उसको ही बोलेंगे, एक लड़की है तो उसको शी बोल देंगे, बट सब कुछ मिला के बहुत सारे जन है, ठीक है, मतलब वो दो चार जन ज्यादा है, मतलब एक से ज्यादा है, तो हम क्या कहते हैं उसको, उनको दे कहते हैं, दे यानी कि वे, दे यानी कि वे। तो वही पूछा, तो ही के लिए भी नहीं, शी के लिए नहीं, अवर के लिए तो बिल्कुल ही नहीं, क्या जब मेनी पीपल रहेंगे तब हम दे का यूज करते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसका सी ऑप्शन क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। उसके बाद द प्रोनाउन आई, ठीक है, आई का कब यूज करते हैं ये पूछा है, आई इज यूज फॉर, ठीक है, आई यानी कि मैं, जब खुद के लिए हम आई यूज कर सकते हैं, आपके लिए मैं आई यूज कर सकता हूँ क्या, नहीं कि आई आ, हमारा वीडियो देख रहा है ऐसे नहीं बोल सकते। आई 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 यानी कि सेल्फ के लिए हम क्या करते हैं, आई का यूज करते हैं। तो यहाँ पे देखो मेनी के लिए आई यूज करते हैं क्या, नहीं, अदर के लिए भी नहीं, दैट भी के लिए भी नहीं, किसके लिए, माई यानी कि माई सेल्फ यानी कि खुद के लिए हम क्या करते हैं, आई का यूज करते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसका बी आंसर क्या है, बिल्कुल सही है। उसके बाद Ramesh is working in Chennai, Ramesh कहाँ पे काम कर रहा है, चेन्नई में काम कर रहा है, यहाँ पे ब्लैंक है। लाइक द ऑफिस एनवायरनमेंट, वो अभी उसको ऑफिस का एनवायरनमेंट पता है। अभी जैसे इसके पहले बोला था ना हम रोशन वाला एक एग्जांपल दिए थे आपको, सेम अभी देखो ये रमेश यानी कि एक लड़का है, ये नाम है, ये क्या है, नाम है, वो काम करता है चेन्नई में, वो काम क्या करता है चेन्नई में। अभी यहाँ पे एक्चुअली यहाँ पे और हमें लिखना था, हमें और बोलना है कि रमेश, रमेश को है ना, Ramesh like the office environment, उसको जो ऑफिस का वातावरण है उसको क्या हो गया, अच्छा लग रहा है, किसको, रमेश को। बट हम बार बार नेम नहीं लिखते, बार बार नेम नहीं लिखते, उसके उसकी जगह पे अभी आपको पता है रमेश क्या है, लड़का है, तो उसकी जगह क्या लिखेंगे, ही लिखेंगे, ठीक है। लड़की होती थी यहाँ पे शी लिखते थे, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन आएगा, यानी कि और से लिखेंगे कि रमेश, यानी कि रमेश को क्या हो रहा है, रमेश की जगह क्या लिखेंगे, he, he like the office environment, उसको क्या हो रहा है, ऑफिस का एनवायरनमेंट अच्छा लग रहा है, तो इसलिए इसका ए ऑप्शन क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। उसके बाद आ, सीता, अभी सीता लड़की है इतना हम समझ के चलते हैं, ठीक है। सीता एंड आई, ठीक है, सीता और मैं, आई यानी कि माई सेल्फ, मैं, ठीक है। आर फ्रेंड, हम दोनों भी क्या है, फ्रेंड है, तो यहाँ पे ब्लैंक है। स्टे इन गांधी बाजार, अभी देखो क्या हो सकता है कि मैं एक तो गांधी बाजार में रह सकता हूँ या तो सीता गांधी बाजार में हो सकती है, ठीक है। तो अभी सीता के लिए ऑप्शन में तो सीता का ऑप्शन है ही नहीं, ठीक है। तो अभी क्या हो सकता है, what stay in Gandhi Bazaar, ठीक है, गांधी बाजार में कौन रहता है या तो क्या रहता है, ये भी सूट नहीं होता। ए स्टे इन गांधी बाजार, ठीक है, एंड भी नहीं आएगा, क्या आएगा, शी आएगा, क्यों तो सीता क्या है, लड़की है, ठीक है। अगर लड़का होता तो ही स्टे इन गांधी बाजार, यानी कि वो गांधी बाजार में रुके या तो स्टे करके, तो इसलिए इसका बी आंसर क्या होगा, बिल्कुल सही हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, हम अपने क्लास को रोक देते हैं और बाकी के क्वेश्चन है ना इसके बाद वाले क्लास में कंटिन्यू करते हैं। तब तक आपको क्या करना है, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक करना है, आपके जरूरतमंद दोस्तों के साथ शेयर करना है, और आपके मन में कोई सुझाव है या तो डाउट है तो आपको क्या करना है, कमेंट करना है। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको क्या करना है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है, और इसके बाद का कंटिन्यू नेक्स्ट क्लास देखने के लिए नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक के लिए ब्रेक लेते हैं, धन्यवाद।